सब्सक्राइब कीजिए sanskrit darshan चैनल को और नोटिफिकेशन घंटी को दबाएं, जिससे संस्कृत से संबंधित video आपको सबसे पहले प्राप्त हों।
नमस्कार मित्रों, sanskrit darshan चैनल में आप सभी का स्वागत है। संज्ञा प्रकरण चल रहा है। हमने कुछ संज्ञाओं के बारे में जाना और संज्ञा कौन-कौन सी होती हैं, कृत्रिम होती हैं, कौन-कौन सी होती हैं, परंपरागत भी होती हैं, हाँ, तीन प्रकार की जानी। आज हम दो संज्ञाओं के बारे में और जानेंगे। चलते हैं हम संज्ञा प्रकरण पर। ठीक है, एक सूत्र ले लेते हैं, हला हलो अनंतरः संयोगा। ये जो बना हलो अनंतरः संयोगा, यहां पर हल, अनंतर और संयोग, देख यहाँ पर विसर्ग रहे हैं, हलो अनंतरः संयोगः, तो इसको मैं लिख लेता हूं यहाँ, तो फिर व्याख्या करने में आसानी हो जाएगी। हल अनंतर संयोग, ठीक है, मात्र तीन शब्द हैं। हल से मतलब जानते ही हैं, हमने स्वर संधियों को जाना, व्यंजन संधियों को जाना, विसर्ग संधियों को जाना, तो संज्ञा प्रकरण में भी हम पहले भी बता चुके हैं। हल का मतलब होता है सभी व्यंजन, ठीक है ना। हल एक प्रत्याहार है जिसमें सभी व्यंजन आ जाते हैं। अनंतर का मतलब क्या है, यहां पर अंतर ही रख लीजिए। अन-, अनंतर का मतलब अंतर, या लिखो व्यवधान रहित, ठीक है, व्यवधान रहित, अंतर अन अंतर, बाद में बताऊंगा, ये अंतर मैंने लिख दिया है। संयोग क्या है, संयोग संज्ञा का नाम है। अब देखिए, सभी व्यंजनों की, अर्थात दो या दो से अधिक व्यंजन जब किसी भी व्यवधान रहित हों, उनमें कोई भी व्यवधान ना हो, तो उन व्यंजनों के समूह की क्या हो जाती है, संयोग संज्ञा हो जाती है। हलो अनंतरः संयोगा, हलों की व्यवधान रहित संयोग संज्ञा होती है। अब व्यवधान होता क्या है? व्यवधान व्यंजनों का होता है। जब भी व्यंजनों में स्वर प्रयोग कर लिए जाते हैं तो वो व्यवधान माना जाता है। यहां सभी जो हैं वो व्यवधान में ही आएंगे, ठीक है। लेकिन जैसे ही हम इसमें चले जाएंगे, ये व्यवधान रहित है, ये व्यवधान रहित है, ये भी व्यवधान रहित है, है ना। जितने भी यहाँ तुम्हें हलंत दिखाई दे रहे हैं, व्यंजन दिखाई दे रहे हैं, उनके बाद में भी व्यंजन ही है, स्वर नहीं है, उन सबके समूह की क्या हो जाएगी? संयोग संज्ञा हो जाएगी। एक उदाहरण दूंगा, इनसे हटके भी उन्हें देखेंगे तो साफ बातें समझ में आ जाएंगी। अग्नि है, अग्नि में गा और ना दो हैं, ये व्यवधान रहित हैं, अर्थात इसमें गा के बाद में कोई भी स्वर नहीं है, तो सीधे इनकी क्या हो जाएगी? हलों की संयोग संज्ञा हो जाएगी। किससे? हलो अनंतरः संयोगा, इतने याद रखना है इसका। और इसमें कुछ नहीं है, बस याद रखना है व्यवधान रहित जिसमें स्वर ना हो ऐसे दो व्यंजनों की, दो या दो से अधिक व्यंजनों की क्या हो जाती है? संयोग संज्ञा हो जाती है। बहुत सरल है ये संज्ञा प्रकरण, मैं इसीलिए सभी सूत्रों को क्रम से ही ले रहा हूं। बहुत सरल है ये, मान के चलिए आप एक बार इस सूत्रों को याद कर लेंगे तो बात ही सब सही हो जाएंगी, फिर उसमें कुछ बचेगा ही नहीं। जैसे राष्ट्रम है, है ना, राष्ट्रम में क्या चीज आ रही है हमारे पास? ये है, ये स्ट्र, इसकी क्या हो जाएगी? संयोग संज्ञा हो जाएगी। उम्मीद है ये आपको अच्छे समझ में आ गया होगा, इसमें कुछ है ही नहीं। तो हम दूसरा एक सूत्र और ले लेते हैं। देखिए अगला देख लेते हैं। मुख नासिका वचनो अनुनासिकः। ठीक, अब मैं इसको थोड़ा सा देख लेते हैं, इसको सूत्रों को अलग अलग करके। मुख नासिका वचन अनुनासिक। अब देखिए ये अनुनासिक कहलाते हैं, इसकी संज्ञा क्या है? अनुनासिक संज्ञा है। अब कहलाती किस किस की है? मुख नासिका, इसका मतलब है मुख और नासिक, मुख और नासिका अर्थात मुंह और नाक से उच्चरित होने वाले वर्णों की अनुनासिक संज्ञा होती है। किसकी संज्ञा होती है? मुख और नासिक से उच्चरित होने वाले वर्णों की अनुनासिक संज्ञा होती है। वचन का मतलब होता है बोलना, ठीक है ना, बोलना। मुख और नासिक से जो बोले जाते हैं उनकी संज्ञा कौन सी होती है? अनुनासिक संज्ञा हो जाती है। कोई भी जैसे पंचम अक्षर है यमंगणनम, ये नासिक हैं, अनुनासिक हैं। आ या आ हो गया, आ आ, ये भी अनुनासिक के अंतर्गत ही आएंगे। जब भी मुंह और नाक से उच्चरित हों कोई भी वर्ण, उनकी क्या हो जाएगी? अनुनासिक संज्ञा हो जाएगी। बस इतना याद रखना है। या, मा, ङा, णा, ना, ये सब ये क्या है? ये अनुनासिक हैं। इनकी क्या हो जाएगी? अनुनासिक संज्ञा। क्यों? क्योंकि मुख और नासिक दोनों से ही उच्चरित हो रहे हैं। तो ये दो सूत्र थे, आज दो ही समझाएंगे, छोटे छोटे क्रम में इनको करते चले जाएंगे, धीरे धीरे संज्ञा प्रकरण पूरा समझ में आ जाएगा। ये मेरा आपसे वादा है, एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। इनमें कुछ है ही नहीं, इनको पता नहीं क्यों भूल जाते हैं। अक्सर मैंने देखा है कि सही से कहीं भी व्याख्या नहीं की गई है इनकी, तो कोशिश करूंगा मैं अपनी तरफ से। और आज के लिए इतना ही।